एलोगाइब लिखल हुंहाँ का मेरी चनलम रहे शिच चांदर होस्वे में हाँ आप हम लोग केसे कंटर में कोरा थी remains यूप केलर हें थी रही चनलम है जाना होस्या लोग केंवें निसम् सच सकतोर है हम लोग बातों पुच् sol के हुगाते हैं न होड़ाइओं तो तब कि यह कुछ ग्लिप्स हैं तो एक फिर दोर मिल गई थी हमारी प्रेंट में जो भी आया तो पीछे जाते तो यह लोकल हमारी छूट जाती है तो इसके बाद इवनिंग में मेरे घर के बाजू में ही एक मतलब मेरी फ्रेंड है उनको छोटा बेबी अभी हुआ है चोटा सेडी के आप दे सकते हैं तो उनकी छटी की पूजा थी तो इसमें बुलाया था तो बस तो चार पांच लोग ही थे तो बस वही थोड़े असा मतल प्रेंड है और चल रहा था यह जो है ना यह लोग गाउन में इनके ही बेबी हुआ और यह पिता जीव है उनके तो और बोले ती जाद आने जुखूंगे नहीं में तो गिर जाओंगी पेट अभी में कभी में सब्सीज़ दी गवा था देगी तो सैथ कुछ प्रब्लम हो अभी पेट में और आंठी बैठी है हमारी बजुभी रहती है आंठी एक फ्रेंड है सैंकी और यह उनकी भावी है जो पट्टे में है तो उनकी मामी है जो भी मुदी भी हुआ है और उसके बाद मैं आ गई थी घर में अपने तो तीज्या बनाना था बच्चों ने मूला निए बटर को थोड़ा सा गरम होने दी और उसको पुरा मिटलब फैला दिया था कड़ाई में ताकि मितलब सब्सक्राइब जो हैं चिपके नहीं और यह सिम्ला मिर्च अगर मैं कच्ची डाल देती है तो थोड़ा सा कच्चे पन कटेश्ट आता है मेरा बेटा नहीं खात चेंज हो जाएगा और यह प्याज भी मैंने बड़ी-बड़ी करकर के थोड़ा से इसको मतलब कलर नहीं आने देना है थोड़ा सा सुटे करना है ताकि ना उसका जो कच्चा पने वह दूर हो जाए तो इतना ही और लास्ट में थोड़ा सा टोमैटो था तो उसको भी थोड तर रिका सोट डाल रही थी मैं तो बस होई मिला करके देखिए और इसको पकाया नहीं मैंने स्रिफ इसको थोड़ा सा मने चलाया था कि कच्च्चा पंदूर हो जाए इसका और फट अपर और यह पिजबेस मार्केट से लाया थे क्योंपि घर में नहीं बनाया हुए इस मा बाद उसमें हम लोग अपना पिजबेस रख देंगे तो यह हो गया था इसके पाद में लगाओंगी सॉस जो पिजबेस आता है उसको लगा दूंगी सिंपल सा जो घर में बन जाता है तो वह सिंपल सा था कि बच्चों को यह भी लगी कि खा लिए क्योंकि अभी बाहर का कुछ लाने लाइक नहीं है तो जैसे मेरे से बन पा रहा था वैसे मैंने उसको बनाया मैंने स्वास लगा दिया धेर सारा पूरा स्पून से मैंने मेल्ट कर दिया पूरा स्पून के सहता से तो यह से मैं पूरा इसको मिक्स कर दिया था और टेस्टी बना था और जिसके पा तेश्टी रहता है और मेरे को तो थोड़ा सा क्रिस्पी पसंद है नीचे से तो मैं आपी प्लेट में जुछ मैं निचे से थोड़ा में बटर लगाएं कि ताकि क्रिस्पी हो जाए तो ये देख़े पूरा मैं आप अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है पूरा और इसके बाद जो मैंने अपनी फ्राइ की थी सब्जियां तो यह देखो मैंने ना बटर लगाया था कि मुझे ना क्रिस्पी तो अच्छा लगता है नीचे से तो थोड़ा सा मैंने लगा दिया था बटर और इसके बाद अपना पीजावेश रख दूँगी और चीज चैज क्लिए छोटा वारा मेरे पास जिसमें बुकदू कस करते हैं को रह्प चासümें जरीज तो मैंने इसमें वारीक चीज क्दीख अनुकरिए ति को मैंने लिए-प्रेइट के साथ में रखोंगी ताकि मतालें ज़चे बाद आप नीचे रखेंगे लखेगे ज्स तो आप देहन रखें अगर आप तवे में भी वनाई या फिर कड़ाही में तो एक प्लेट में रखके आप पिजवेस रखें डारेक्ट पिजवेस पैन या फिर कड़ाही में न रखें तभी आपका पिज़ास चाहिए और इसको पकने में कि दस मिनट का टाइम लगा है दस से बारा मिनट में पक गया था रेडी कि अशन बन करके और कटर भी नहीं था मेरे पास तो में शक पूसे कट किया था तो परावर कट नहीं हुआ था बढ़ टेश्टी बना था तो चल कि वीडियो के एंड करती हों अगर आपको वीडियो अ कर दो करी एक दो करी एक दो